गाइस कल के मैच में भी आप सभी भाइयों ने बहुत ही जबरदस्त तबाही मचाई। और गाइस मैंने आपको बोला था शादाब खान ये वाले मैच के लिए भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, साथ में कोलिन मुनरो के बारे में भी बताया था। और गाइस जिस प्लेयर ने अपन को कल के मैच में सभी लीगों में वन साइडेड विन कराया वो है डब्लू मकसूद, जिसको बहुत कम लोगों ने ले रखा था, but sure expert support family ने उसको ले रखा था और अपनी सभी लीगों में वन साइडेड विनिंग हुई है। अब गाइस आज का जो मैच खेला जाएगा वो खेला जाएगा Islamabad United versus Karachi Kings का। ये वाला मैच भी गाइस काफी अच्छा है और अगर आप इस वाले वीडियो को स्टार्टिंग से लास्ट तक वॉच करते हो और जो मैं आपको की प्लेयर्स बताने वाला हूं इस वाले मैच के, अगर आप उस प्लेयर्स को अपनी टीम में लेके चलते हो तो इस वाले मैच में भी विनिंग आपकी कंफर्म है। तो गाइज आप सभी भाइयों का श्योर Expert Support फैमिली में बहुत बहुत स्वागत है। और गाइज आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप इस यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए हो तो इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी जरूर से दबा देना। और गाइज पूरी रात बैठ के मैंने ये स्लाइड्स तैयार किया आप लोगों के लिए, ताकि मेरा हर भाई को मैं बेस्ट इन्फॉर्मेशन दे सकूं। तो इसके लिए गाइज वीडियो को लाइक जरूर दे देना। और गाइज इस वाले वीडियो में आप लोगों के लिए रहेगा फ्री गिव अवे बीस हजार रुपए का, सिंपल सा है। इसी वीडियो के बीच में गाइज मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में जाके देना है। अगर आपका आंसर सही है तो आपको प्राइस मिल जाएगा। गाइज देखिए मैच खेला जाएगा चौदहवां पाकिस्तान सुपर लीग का मैच है। मैच एक ही ग्राउंड पे हो रहा है, नेशनल स्टेडियम कराची में। और पिच रिपोर्ट की गाइज मैं यहाँ पे बात करूं तो पिच हाई स्कोरिंग हो रहे हैं, जितने भी मैच हो रहे हैं वो हाई स्कोरिंग हो रहे हैं। बस फर्क ये हो रहा है कभी फर्स्ट इनिंग वाली जीतती है, कभी सेकंड इनिंग में टीम जीतती है। पर टीम कॉम्बिनेशन जो बनाना है वो गाइज आपको बैट्समैन को ही ध्यान में रखकर बनाना है, क्योंकि अभी तक गाइज आप देखोगे टोटल 45 मैचेस खेले गए हैं, जिसमें बैटिंग फर्स्ट ने 14 और सेकंड ने 31। और ये 14 मैच भी गाइज इसलिए हुए हैं क्योंकि अभी लास्ट 4-5 मैचों से फर्स्ट इनिंग वाली बैटिंग पिच होने लगी है। नहीं, जनरली जब स्टार्ट हुआ था psl तब आपने देखा था सेकंड इनिंग में बैटिंग आसान थी, बट अब थोड़ा सा सिनेरियो चेंज हुआ है और अब लग रहा है कि फर्स्ट इनिंग में भी बैटिंग काफी आसान है। तो काफी सोच समझ के गाइज आपको टीम बनानी है। दोनों टीमों की guys head to head record की मैं बात करूं तो टोटल 16 मैच गाइज दोनों टीमों के बीच हुए हैं, जिसमें कराची ने 6 और इस्लामाबाद ने 10 वॉन किए हैं। और कराची की तो गाइज एक ही बात बोलूंगा, ऊंची दुकान फीके पकवान, क्योंकि जितनी बड़ी प्लेयर्स है, जितनी बड़ी टीम है, उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं है। तो अपने को इस्लामाबाद के ही लगभग 6 प्लेयर्स को इस वाले मैच में लेके चलना है। गाइज इंपॉर्टेंट अपडेट देखिए गाइज इस वाले मैच का सुन लीजिए। वैसे कोई ज्यादा बड़ा अपडेट नहीं है क्योंकि ऑलरेडी इयान कॉकबेन और वसीम ऑलरेडी आ गए हैं। इसके अलावा इस वाले मैच में आप देख सकते हैं कोलिन मुनरो अवेलेबल है ही, आर टोपली बाहर हो चुके हैं, तो कोई बड़ा अपडेट गाइज इस वाले मैच को निकल के नहीं आया। बट इस वाले मैच में गाइज जो बॉलिंग सेक्शन है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है अगर आपको विन करना है। और गाइज इस वाले मैच की मैं आपको दो फाइनल टीम दिखाऊंगा, वो आपको विन करा के देगी। तो वीडियो गाइज आपको कहीं से भी बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है।
दोनों टीमों की गाइस प्लेइंग इलेवन आप देख लीजिए, वो ही प्लेइंग इलेवन है जो लास्ट मैच में थी। karachi kings की तरफ से शर्जिल खान, बाबर आजम ओपन करेंगे, उसके बाद Joy Clark. But Joy Clark मुझे नहीं लगता इस वाले मैच में भी खेलेंगे क्योंकि लास्ट मैच भी नहीं खेले थे, ठीक है, तो जॉय क्लार्क के चांस कम है। इयान कॉकबेन, मोहम्मद नबी, यमीन वसीम, उम्मेद आसिफ, जॉर्डन, मोहम्मद इमरान और तलहा हसान, ठीक है। इस्लामाबाद की तरफ से बात करूं, Paul Stirling, Alex Hales open करेंगे, उसके बाद मुनरो, शादाब खान, आजम खान, आसिफ अली, मुबस्सिर खान, फाहिम अशरफ, मोहम्मद वसीम जूनियर, हसन अली और मर्चेंट लेंगे। ये दोनों की टीमों की प्लेइंग इलेवन है। अगर इसमें कुछ भी चेंज होता है, अगर मुझे कहीं से भी कुछ अपडेट मिलता है तो मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है सभी भाइयों से, जो भी मेरी फैमिली है और आप हमेशा मेरे साथ जुड़े रहना चाहते हो, मेरी हर न्यूज़ का अपडेट लेना चाहते हो, तो टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना। विकेट कीपर सेक्शन में गाइज अपन बात करें, विकेट कीपर सेक्शन में गाइज आपको karachi kings की तरफ से दिख रहे हैं जॉय क्लार्क, बट मुझे नहीं लगता इस वाले मैच में खेलेंगे। अगर फिर भी खेलते हैं तो आप स्कोर सुन लीजिए ताकि आपके लिए इजी हो जाएगा। लास्ट तीन मैच में चौबीस दो छब्बीस करके गया और इस वाले लास्ट सीजन में तीस का एवरेज था, इस वाले वेन्यू पर उनतीस का एवरेज है। तो अगर खेलता है, लाइनअप में आता है तो आप जरूर रखना, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है। यहां से इस्लामाबाद की तरफ से बात करूं तो आर गुरबाज भी गाइस मुझे नहीं लगता इस वाले मैच में अवेलेबल होंगे, तो आपके लिए एकमात्र ऑप्शन है आजम खान का, जो आपको नंबर पांच पोजीशन पे खेलता हुआ दिखेगा। और सामने वाली टीम के अगेंस्ट चार मैच खेले, अट्ठावन रन बनाए, इस वाले वेन्यू पर सत्ताईस का एवरेज है, लास्ट तीन मैच में दस पैंसठ बारह करके आया है। तो आजम खान ही गाइस मेरे हिसाब से एकमात्र चॉइस रहेगा आपके लिए इस बारे विकेट कीपर सेक्शन में, और अपन इसी के साथ ही चलेंगे क्योंकि ये मेरे हिसाब से बेस्ट चॉइस है आपके लिए इस वाले मैच में। बैटिंग सेक्शन की बात कर लेते हैं। बैटिंग सेक्शन में कई लोगों के दिमाग में चल रहा है कि यार शर्जिल खान को इस वाले मैच में लेके चले कि नहीं चले, कि वो चल रन मारेगा कि नहीं मारेगा। तो गाइस ये चीज अभी डिसाइड हो जाएगी और आपको मैं बताऊंगा ये प्लेयर कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत ध्यान से समझ लेना, आप समझ सकते हैं वीडियो की शुरुआत हो चुकी है। चार मैच गए जिसने इस्लामाबाद के अगेंस्ट खेले, दो सौ पांच रन बनाए इक्यावन की एवरेज से। इस्लामाबाद के अगेंस्ट शर्जिल खान का रिकॉर्ड पचास का एवरेज है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर है, वाइस कैप्टनसी भी दे सकते हैं ग्रैंड लीग में क्योंकि बहुत ही अच्छा रिकॉर्ड है शर्जिल खान का सामने वाली टीम के अगेंस्ट। रिसेंट फॉर्म की बात करूं, लास्ट मैच में नहीं चला बट उससे पहले साठ दस तैंतालीस करके गया है, इस वाले वेन्यू पर इकतीस का एवरेज है। तो शर्जिल खान पे गाइस मैं स्टार मार्क कर रहा हूं, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर है। बाबर आजम की बात करूं, ओपन करेगा इस्लामाबाद के अगेंस्ट, बारह मैच खेले हैं, चौवालीस के एवरेज से चार सौ बयालीस रन बयासी रन बनाए, तो यहाँ पे बाबर आजम भी काफी इंपॉर्टेंट है। रिसेंट फॉर्म देख सकते हैं नब्बे इकतालीस बत्तीस तेईस। तो बाबर आजम तो गाइस वर्ल्ड क्लास प्लेयर है, इसको तो आप ड्रॉप करना ही मत। और शर्जिल खान आपके लिए ट्रम्प कार्ड साबित होगा, बिल्कुल ड्रॉप मत करना। कई लोगों के दिमाग में था इसको ड्रॉप कर दे।
कॉकबेन नंबर चार पे खेलेगा। लास्ट मैच में इकतीस करके गया था, बैटर चॉइस है। शाहबाज फरहान को लास्ट दोनों मैचों से मौका मिला है, कुछ खास नहीं कर रहा है। आप देखिए लास्ट दो मैचों में केवल आठ रन बनाए और मोहम्मद ताहा खेलेगा नहीं। तो karachi kings का गाइज यहाँ पे क्लियरिटी हो चुकी होगी मेरे हिसाब से। तीन प्लेयर लेके चलेंगे, शर्जिल खान, बाबर आजम और इयान कॉकबेन। ये तीनों गाइज अपन इस वाले मैच में लेके चलेंगे, चाहे आप स्मॉल लीग की टीम बना रहे हो या ग्रैंड लीग की, तीनों आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक है इस वाले मैच में। यहाँ पे बात करें गाइज अपन islamabad united के बैटिंग सेक्शन की, बहुत ही इंपॉर्टेंट बैटिंग सेक्शन है क्योंकि बैट्समैन ही गाइज यहाँ पे रन बना रहे हैं और बॉलर्स में गाइज आपने एक दो बॉलर भी इधर उधर ले लिया ना तो आपकी रैंक खराब हो जाएगी, क्योंकि लास्ट मैच में मकसूद ने जिसने भी ले रखा था, मेरे सभी भाइयों ने ले रखा था, विनिंग करिए सभी ने, तो आज के मैच में भी होने वाला है। इंपॉर्टेंट चीज़ है, ध्यान से देख लेना। और गाइज पूरी रात बैठ के मैंने ये सब कुछ बनाया तो लाइक जरूर दे देना। एलेक्स हेल्स ओपन करेगा इस वाली टीम के अगेंस्ट, आप देखिए लगभग 45 का एवरेज है कराची के अगेंस्ट। लास्ट मैच में 11 करे, 22 करे, 23 करे, 82 करे, तो अगर फर्स्ट मैच को छोड़ दे तो आप देखेंगे 20 से 22 रन ये नॉर्मली बना रहा है, ठीक है। वेन्यू पर 34 का एवरेज है, बट एलेक्स हेल्स को कहीं ड्रॉप मत करिएगा, बट कप्तान वाइस कप्तान मत बनाना। पॉल स्टर्लिंग की बात करूं, ओपन करेगा, बहुत ही अच्छी फॉर्म में, लास्ट चार मैचों में दो हाफ सेंचुरी है और इस वाले वेन्यू पर 38 का एवरेज है। तो आप देखेंगे एलेक्स हेल्स और पॉल स्टर्लिंग जैसे प्लेयर है ना, ताबड़तोड़ बैटिंग करते हैं और ये जिस तरीके का पिच है ना, फुल बैटिंग सपोर्टिव है, तो वहां पे गाइस ये प्लेयर्स बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। कोलिन मुनरो की बात करूं, नंबर तीन पर खेलेगा और इस्लामा कराची के अगेंस्ट पांच मैच खेले, 119 रन बनाए तेईस के एवरेज से। तो अब कई भाई बोल रहे होंगे कि यार भाई दो मैचों से तो हाफ सेंचुरी बना दी, साठ बहत्तर, तो क्या इस मैच में भी चलेगा? भाई चलेगा, क्योंकि बहुत शानदार रिकॉर्ड है सामने वाली टीम के अगेंस्ट। चौंतीस का एवरेज है, लास्ट सीजन में सत्तावन का एवरेज है, क्योंकि गाइस ये वाला जो पिच है ना वो फुल फ्लैट पिच है, यहाँ पे बहुत ईजी है बैटिंग करना, इसलिए ये प्लेयर सब चल रहे हैं। आप देखिए हेल्स, स्टर्लिंग, मुनरो सब मार रहे हैं और यही अभी थोड़ा स्पिनिंग ट्रैक हो जाए, थोड़ा सा यहाँ पे दिक्कतें चालू हो जाए तो फिर इनके विकेट भी जल्दी गिरते हैं। बट ये भी तीनों इंपॉर्टेंट रहेंगे इस्लामाबाद के हेल्स, स्टर्लिंग, मुनरो। तो इस वाले मैच में गाइस आपको छह बैट्समैन लेके चलने पड़ेंगे क्योंकि इंपॉर्टेंट है। आसिफ अली कुछ खास नहीं कर रहा है, लास्ट तीन मैचों में केवल सत्रह रन करे, तो आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं, बट स्मॉल लीग में मत रखना। बात करेगा इस karachi kings के ऑलराउंडर्स की, यहाँ पे गाइस मोहम्मद नबी नंबर पांच पे खेलेगा। ऑलराउंडर सेक्शन काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको अगर आप छह बैट्समैन लेके चल रहे हो तो फिर आपको एक ही ऑलराउंडर ले सकते हैं। अब नबी और इमाद वसीम को लेना जरूरी है या नहीं, वो चीज गाइस अभी डिसाइड हो जाएगी। सामने वाली टीम के अगेंस्ट केवल दो ही विकेट मिले और रिसेंट फॉर्म भी आप देखो तो फर्स्ट मैच में दो विकेट लिए थे, यहाँ एक विकेट लिया था, बाकी दो मैचों से कुछ नहीं करा। तो नबी ओवरऑल परफॉर्मेंस इतना कुछ खास नहीं है। ग्रोगरी का तो कुछ खास रिकॉर्ड ही नहीं है, आप देखिए लास्ट चार मैचों से एक भी विकेट इसको नहीं मिला है, तो इस पे तो गाइस आप रिस्क ले रहे हो तो ग्रैंड लीग में लेना, स्मॉल लीग में नहीं। इमाद वसीम की बात करूं, इस्लामाबाद के अगेंस्ट तेरह मैच खेले, बारह विकेट मिले और अगर आप लास्ट तीन मैचों में देखोगे तो एक विकेट मिला है।
तो यहाँ पे गाइज आप इमाद वसीम और मोहम्मद नबी को ड्रॉप करने की रिस्क ले सकते हैं जैसा मुझे लग रहा है, क्योंकि इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, बैट्समैन ज़्यादा लेके चलना आपके लिए ज़्यादा जरूरी है। बाकी इमाद वसीम को आप एज ए बैकअप टीम में रख सकते हैं, मैं ये नहीं कह रहा ये परफॉर्मेंस नहीं देगा, दे सकता है, बट ग्रैंड लीग में अच्छा रहेगा, स्मॉल लीग में आप रिस्क ले सकते हैं इस वाले मैच में। बात करते हैं गाइस islamabad United के ऑलराउंडर्स की। अब देखिए गाइस यहाँ पे शादाब खान को तो रखना ही रखना है, मैं आपको बोलूंगा इसका अच्छा रिकॉर्ड है तो भी आप रखोगे, क्योंकि आप रिसेंट फॉर्म देखिएगा इस कितनी जबरदस्त, बावन रन चार विकेट, नौ रन पांच विकेट, एक नाइनटी वन रन और एक विकेट। अब इससे बढ़िया फॉर्म क्या होगी, मतलब कोई रिकॉर्ड्स मैटर ही नहीं करते गए इस फॉर्म के आगे। तो शादाब खान तो आपकी टीम में होगा ही होगा, चाहे आप स्मॉल लीग की टीम बना रहे हो या ग्रैंड लीग की, ठीक है। अब इसको वाइस कैप्टनसी देना गई आज के मैच में, कैप्टन मत बनाना। फ़हीम अशरफ की बात करूं, सामने वाली टीम के अगेंस्ट पंद्रह विकेट लिया है, बट रिसेंट फॉर्म में देखिए लास्ट तीन मैच से एक भी विकेट नहीं मिला। तो फ़हीम अशरफ के साथ आप रिस्क ले सकते हैं ग्रैंड लीग में। बाकी शादाब खान को जरूर ट्राई करना, और मुबस्सिर खान का कोई खास रिकॉर्ड नहीं है। तो यहाँ पे गाइस मेरे हिसाब से islamabad united की तरफ से Shadab Khan is to be a better choice, और फ़हीम अशरफ का रिकॉर्ड सामने वाली टीम के अगेंस्ट बहुत अच्छा है, तो आप रिस्क ले सकते हैं इस वाले मैच में। बात करें गाइस बॉलिंग सेक्शन की। बॉलिंग सेक्शन में गाइस यहाँ पे बात करें तो पहला बॉलर आता है karachi kings की तरफ से Aamir Yamin. Head to head में छह मैच में केवल पांच विकेट मिला है इसको। रिसेंट फॉर्म आप देखेंगे तो लास्ट चार मैच में केवल एक विकेट मिला है, बाकी बीस बीस रन दो बार बनाए। तो ज़्यादा कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है गाइस इस वाले ग्राउंड पर, इसका वेन्यू पर। देखिए अब इस वाले वेन्यू पर केवल आठ मैच में चार विकेट निकाले आमिर यामिन ने। उम्मीद आसिफ को गाइस जरूर रखना है, लास्ट दो मैचों में पांच विकेट ले जा चुका है, हेड टू हेड में दस मैच में ग्यारह विकेट का रिकॉर्ड है, तो उम्मीद आसिफ आपके लिए बेस्ट पिक है, इसको आपको जरूर से लेके चलना है। मोहम्मद इमरान की बात करूं, लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला और सामने वाली टीम के अगेंस्ट अभी तक केवल एक ही विकेट मिला है। मोहम्मद इलियास भी देखिए लास्ट तीन मैच में केवल एक विकेट, हेड टू हेड में केवल तीन मैच तीन विकेट, और क्रिस जॉर्डन खेलेगा नहीं। तो यहाँ पे बॉलिंग सेक्शन में केवल एक बॉलर मुझे जो लग रहा है आप अपनी टीम में रख सकते हैं वो है उम्मीद आसिफ, जो कि एक आपके लिए बेटर बॉलर है और सेफेस्ट चॉइस रहेगा इस वाले मैच में। गाइस वीडियो को लाइक कर दो, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी दबा लो और टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, आपसे रिक्वेस्ट है। यहाँ पे बात करते हैं गाइस islamabad united के बॉलर्स की। islamabad united का बॉलिंग सेक्शन थोड़ा सा स्ट्रांग है कंपेयर टू कराची। हसन अली आपको खेलता हुआ दिखेगा, सामने वाली टीम के अगेंस्ट नौ मैच में पंद्रह विकेट है और आप लास्ट मैच देखोगे तो टोटल पांच विकेट ले जा चुका है। तो हसन अली आपके लिए एक बेटर पिक रहेगा, क्योंकि डेथ में स्टार्टिंग दोनों टाइम ओवर कराता है तो वहां पे विकेट मिलने की चांसेस थोड़ी सी ज्यादा रहती है, तो हसन अली आपके लिए बेटर रहेगा। मर्चेंडी लेंगे, कुछ खास फॉर्म में नहीं लग रहा।
मोहम्मद वसीम की बात करूँ गाइस, ये एक ट्रंप कार्ड साबित हो सकता है आपके लिए इस वाले मैच का। जैसे लास्ट मैच में मकसूद हुआ था, इस वाले मैच में ये हो सकता है, मसूद हुआ था, इस वाले मैच में ये हो सकता है, क्योंकि आप देखिए लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला, ओवरऑल काफी अच्छा कर रहा है और इस वाले वेन्यू पर सात मैच में आठ विकेट है। वकास मकसूद की बात करूं, लास्ट मैच का ट्रंप कार्ड था, लास्ट मैच में चार विकेट लिए थे और इस वाले वेन्यू पर आठ मैच में अब तक बारह विकेट ले जा चुका है। तो यहाँ पे तीन बॉलर्स बेस्ट हो सकते हैं आपके लिए इस वाले मैच के लिए, हसन अली, मोहम्मद वसीम और वकास मकसूद, जिसमें से भी हसन अली और वकास मकसूद को तो आपको खास तौर से लेके चलना ही चलना है, ये आपके लिए एक बेटर चॉइस है इस वाले मैच में। अब गाइस यहाँ पे अब एक चीज आपके दिमाग में आ रही होगी कि यार बॉलिंग ओपन पे कौन आएगा, डेथ ओवर्स में कौन आएगा, क्योंकि जो डेथ ओवर्स होते हैं मतलब लास्ट ओवरों में विकेट मिलने की चांसेस थोड़ी सी ज्यादा रहती है। ओपन बॉलर है इमाद वसीम, आमिर यामीन और मोहम्मद इमरान। डेथ में कराएगा उम्मेद आसिफ और मोहम्मद इमरान। तो यहाँ पे उम्मेद आसिफ को तो रखना ही रखना है और मोहम्मद इमरान को भी आप लेके चल सकते हैं, एक बेटर चॉइस है। islamabad united की तरफ से बात करूं तो हसन अली आप देखिए ओपन पे भी आ रहा है और डेथ ओवर्स में भी आ रहा है। वकास मकसूद ओपन पे भी आ रहा है और डेथ ओवर्स में भी आ रहा है। तो यहाँ पे गाइस हसन अली और वकास मकसूद आपके लिए एक बेटर चॉइस रहेगा, क्योंकि स्टार्टिंग और डेथ दोनों बॉलिंग करा रहा है तो वहाँ पे विकेट मिलने की चांसेस थोड़ी सी ज़्यादा रहती है। तो ये दोनों आपके लिए एक ट्रंप कार्ड साबित होने वाले हैं। दोनों टीमों की गाइस प्लेयर बैटल अपन देख लेते हैं, क्योंकि ये चीज़ गाइस उन लोगों के लिए मैटर करती है जो ग्रैंड लीग में विन करना चाहते हैं। स्मॉल लीग्स वालों के लिए थोड़ा इतना मैटर नहीं करता, ठीक है, फिर भी आप लोग समझ लीजिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है। बाबर आजम शादाब खान के अगेंस्ट स्ट्रगल करता है, दो बार आउट किया है, हसन अली ने तीन बार आउट किया है, आप देखिए यहाँ पे। बट गाइस ये तीनों ही ऐसे प्लेयर है जो मेरे हिसाब से आपकी टीम में डेफिनेटली होंगे आज, क्योंकि तीनों ही जबरदस्त फॉर्म में चल रहे हैं। शर्जिल खान को हसन अली ने यहाँ पे चार बार आउट किया है, तो अगर आप ग्रैंड लीग में शर्जिल खान को लेके जा रहे हो तो फिर हसन अली को ड्रॉप करना है, क्योंकि आप चाहोगे कि शर्जिल खान भी पॉइंट दे, हसन अली भी पॉइंट दे, तो वो कंडीशन पे यहाँ पे मुझे लग नहीं रहा दोनों साइड से पॉइंट आएंगे। इमाद वसीम को हसन अली ने तीन बार, फाहिम अशरफ ने दो बार, एलेक्स हेल्स को दो दो बार आउट किया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। मुनरो को यहाँ पे इमाद वसीम ने तीन बार आउट किया है और आसिफ अली को उम्मेद आसिफ ने तीन बार आउट किया है। तो यहाँ पे आसिफ अली काफी फंसता हुआ दिख रहा है उम्मेद आसिफ के अगेंस्ट, और कोलिन मुनरो इमाद वसीम के अगेंस्ट काफी फंसता हुआ दिख रहा है। तो ये चीज गाइस काफी मैटर करती है ग्रैंड लीग में, जो ग्रैंड लीग विन करते हैं उन लोगों को पता है ये चीज कितनी ज्यादा मैटर करती है। गाइज ये मेरे इस वाले मैच की फाइनल टीम है जो मैं इस वाले मैच में यूज़ करने वाला हूं। मैंने आपको ऑलरेडी बताया था आज मैं कम से कम छः बैट्समैन के साथ जा रहा हूं, क्योंकि छः बैट्समैन काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। आजम खान को रखा है, आजम खान को रखा है गाइज यहाँ पे विकेट कीपर में, क्योंकि और कोई चॉइस ही नहीं है। अगर जॉय क्लार्क खेलते हैं तो आप उसको रख सकते हैं, बाकी Azam Khan is to be a better choice. Paul Stirling को रखा है, एलेक्स हेल्स को रखा है, कोलिन मुनरो को रखा है। तो यहाँ पे ये तीन बैट्समैन ऐसे हैं जिनको आपको रखना ही रखना है, बिल्कुल ड्रॉप नहीं करना। यहाँ पे बाबर आजम को रखा है, शर्जिल खान को रखा है, इयॉन कॉकबैन को रखा है। तो आप देखिए ये सारे बैट्समैन मेरे हिसाब से कंप्लीटली आ गए हैं इस वाले मैच के। इसके अलावा अगर कोई परफॉर्म करता है तो वो बाकी अलग बात है, बाकी ये छह बैट्समैन मेरे हिसाब से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे ऑलराउंडर में शादाब खान को रखा है, बॉलिंग में उम्मीद आसिफ, हसन अली और डब्लू मकसूद। तो गाइज ये मेरी इस वाले मैच की टीम है, जिस टीम के साथ आप इस वाले मैच में अच्छी खासी विनिंग कर सकते हैं। कैप्टन वाइस कप्तान, तो कप्तान आप बाबर आजम को ही दे दीजिए इस वाले मैच में भी, और वाइस कैप्टनसी आप शादाब खान को दे दीजिए। तो ये मेरे हिसाब से आपके लिए एक बेटर कॉम्बिनेशन वाली टीम बन जाएगी। तो गाइज उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो बहुत ढंग से समझ में आ गया होगा। एक एक चीज़ गाइज मैंने आपको क्लियरली बताई है। और आपसे रिक्वेस्ट है गाइज, आपको मेरे हर वीडियो चाहिए तो आप लोगों के पास नोटिफिकेशन नहीं जा रहे होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी दबा के ऑल प्रेस करिए। और इस वाले मैच को गाइज कौन विन करेगा, ये गिव अवे का क्वेश्चन है, कौन विन करेगा कराची या इस्लामाबाद? आंसर आप कमेंट सेक्शन में जाके दे देना। तो गाइज मेरा वीडियो फुल इन्फॉर्मेटिव था, एजुकेशन पर्पज से था। आपने इस वीडियो को इतना टाइम दिया, प्यार दिया, आप सभी भाइयों का तहे दिल से धन्यवाद।